नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 12 जनवरी का The Hindu Newspaper और पीआईबी का इंपॉर्टेंट current affairs. लीजिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे नेशनल यूथ डे 12 जनवरी को मनाया जाता है। कमेंट करके बताओ इस बार का जो नेशनल यूथ डे है उसका थीम क्या है। थीम पेपर में पूछ लेते हैं, पीसीएस का एग्जाम हो, यूपीएससी हो, कोई भी एग्जाम हो, एसएससी banking, वहाँ तो डायरेक्ट ऐसी चीज़ें पूछ लेते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे Indian of the year award 2023 के लिए किसको मिलता है। आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट के लिए इसरो को मिलता है और इसके चेयरमैन एस सोमनाथ और प्रोजेक्ट डायरेक्टर ऑफ चंद्रयान 3 कौन है। भाई ऐसी चीज़ें इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। नेक्स्ट देखिए हमारा पूरे महीने का करंट अफेयर सिर्फ 7 पेज का पीडीएफ होता है और फ्री में आपको हमारा टेलीग्राम चैनल लिंक नीचे मिलेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 अवार्ड। देखिए पहले भी ऐसे अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं तो आपको अवार्ड में ध्यान में रखना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट के बारे में बात करें तो देखिए all India clean city award jointly मिलता है सूरत इंदौर दोनों को, और बेस्ट सफाई मित्रा सुरक्षित शहर का जाता है चंडीगढ़ को। क्लीनेस्ट कैंटोनमेंट दिया जाता है मध्य प्रदेश का, जो M H O W cantonment Madhya Pradesh याद रखना। और बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट के बारे में बात करें तो वो जाता है महाराष्ट्र को, पहली रैंक मिलती है, सेकंड आता है मध्य प्रदेश और थर्ड पे मिलेगा छत्तीसगढ़। ठीक है, यहाँ पे कमेंट करके बताओ लेस देन 1 लाख अगर क्लीन सिटी के बारे में बात करें तो 1 लाख पॉपुलेशन जिनका है, 1 लाख से कम जिनका है, उसमें मिलता है नौरोजाबाद को, और ये कौन से राज्य में पड़ता है कमेंट करके बता देना। ठीक है, नेक्स्ट हम यहाँ बात करेंगे गंगीरेडू मेलन तेलुगु ट्रेडिशनल फेस्टिवल के बारे में। तो आंध्र प्रदेश के यहाँ पे कल सेलिब्रेशन हुआ इसका, तो इसीलिए चर्चा में आया, तो ध्यान में रख लेना कौन से क्या राज्य में है, कौन सा फेस्टिवल है। ठीक है, और पूरम थ्रिसुर फेस्टिवल के बारे में बात करें, हिंदू टेम्पल फेस्टिवल केरला के यहाँ पे। टर्की, बल्गारिया और रोमानिया ये तीनों देश मिलके एक पैक्ट को साइन करते हैं डी माइनिंग ब्लैक सी करने के लिए कि भाई सेफ पैसेज हो यहाँ पे। ठीक है, तो इसके लिए कौन से तीन देश हैं कम जरूर आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे Adani run Haifa port Israel में है। मतलब पूछा जा सकता है कि भाई ये वाला पोर्ट कहाँ पे है, तो ये पता होना चाहिए कौन रन करता है, ये भी ध्यान में रख लेना। नेक्स्ट हम बात करेंगे नेशनल यूथ डे का जो थीम है 2024 का, वो थीम एक बार याद रख लेना, पूछे जाने की संभावना होती है पेपर में ऐसी चीज़ें। अब देखिए प्लेस इन न्यूज़ के बारे में बात करें तो यहाँ से देखिए ब्लैक सी बिल्कुल चर्चा में है, तीनों देश मिलकर पैक्ट साइन करते हैं, तो आपको ब्लैक सी के बारे में पता होना चाहिए। अब देखिए ब्लैक सी को कौन कौन से देश टच में करते हैं बॉर्डर, तो वो आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे ऐसे करके आप याद रख सकते हो कि बर्गर चाय के साथ खाएंगे, नहीं भूलेंगे कभी भी। ठीक है, तो बर्गर का यहाँ पे कमेंट मत करना कि बर्गर की स्पेलिंग गलत है, यहाँ पे याद करने के लिए मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। ठीक है, तो यहाँ पे इससे हो जाएगा आपका बल्गारिया, और आर से रोमानिया हो गया, और जी से क्या जॉर्जिया हो गया, और यू के बारे में यूक्रेन हो जाता है, रशिया हो जाता है, और टी से यहाँ पे आपका टर्की। ठीक है, मैप में लोकेशन देख लेना कि ये सारे जो देश हैं, 6 कंट्रियाँ जो यहाँ पे टच होती हुई नजर आएंगी। यहाँ पे ब्लैक सी है, यहाँ सी और मुरमुरा दिखाई देगा, एजेंसी इधर है, यहाँ पे मेडिटेरेनियन सी है। ठीक है गाइज, और देखिए आपका कोई भी सजेशन, कोई सुझाव, नो डाउट आप मुझे कमेंट या मेल कर सकते हैं। मिलेंगे नए दिन के साथ, तब तक के लिए have a awesome day.